PCS current news में अभी की खबर है, तमिलनाडु में हुई राज्य आपदा घोषित। हाल ही में तमिलनाडु सरकार ने बढ़ती heatwave यानी गर्मी की लहरों की गंभीरता को देखते हुए इसे एक राज्य विशिष्ट आपदा यानी राज्य में एक आपदा घोषित किया है। इस निर्णय का उद्देश्य heatwave के प्रभावों को नियंत्रित करना और प्रभावित लोगों को राहत देना है। इसके अंतर्गत heatwave से मृत्यु होने पर प्रभावित परिवारों को चार लाख रुपए की मुआवजा राशि प्रदान की जाएगी। गौरतलब है कि तमिलनाडु की तटरेखा और बंजर पहाड़ियों से heatwave की तीव्रता बढ़ती है। साथ ही उच्च जनसंख्या घनत्व और शहरी गर्मी की वजह से समस्या और गंभीर हो जाती है। इस कदम से राज्य की ओर से सहायता और योजनाएं तेज होंगी, जिससे स्वास्थ्य और सुरक्षा में सुधार होगा। चलिए अब जानते हैं heatwave यानी गर्मी की लहर के बारे में। यह एक गंभीर मौसम की स्थिति है जो स्वास्थ्य, कृषि और जल संकट पर प्रतिकूल प्रभाव डाल सकती है। यह स्थिति तब बनती है जब ऊपरी वायुमंडल में उच्च दबाव का क्षेत्र बनता है, जिससे सूर्य की किरणें सीधे धरती तक पहुंचती हैं और बादलों की अनुपस्थिति से तापमान और भी अधिक हो जाता है। वहीं भारत में किसी क्षेत्र का तापमान सामान्य से पाँच डिग्री सेल्सियस अधिक हो जाने पर इसे heatwave माना जाता है। चलिए अब देखते हैं heatwave की स्थिति को भारत में निम्नलिखित तापमान मापदंडों के अनुसार मापा जाता है। मैदानी क्षेत्र, तापमान 40 डिग्री सेल्सियस या इससे अधिक होना चाहिए। पहाड़ी क्षेत्र, तापमान 30 डिग्री सेल्सियस या इससे अधिक होना चाहिए। तटीय क्षेत्र, तापमान 37 डिग्री सेल्सियस या इससे अधिक होना चाहिए। भारत में मार्च से जून तक का समय heatwave का प्रमुख सीजन होता है, जिसमें मई का महीना अधिकतम तापमान लाता है और यह जुलाई तक भी जारी रह सकती है। यह विशेष रूप से बुजुर्गों, बच्चों और स्वास्थ्य समस्याओं से ग्रस्त लोगों के लिए खतरनाक होती है। वहीं इससे हीट स्ट्रोक तथा डिहाइड्रेशन जैसी स्वास्थ्य समस्याएं उत्पन्न होती हैं। ऑस्ट्रेलिया की मोनाश यूनिवर्सिटी की रिपोर्ट के अनुसार 1990 के बाद से heatwave के कारण दुनिया भर में डेढ़ लाख से अधिक लोगों की मृत्यु हुई है, जिनमें से लगभग 20 प्रतिशत भारत में हुई है। भारत में heatwave की अवधि और तीव्रता में वृद्धि देखी गई है, जो पहले चार से आठ दिनों तक होती थी, अब 20 दिनों तक भी चल सकती है। सरकार ने गर्मी से बचाव के उपायों और स्वास्थ्य सुरक्षा के लिए अभियान चलाने का निर्णय लिया है। विशेष रूप से कमजोर वर्गों और बुजुर्गों पर ध्यान केंद्रित किया जा रहा है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। heatwave के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, भारत में मार्च से जून तक का समय heatwave का प्रमुख सीजन होता है। दो, भारत में heatwave के कारण होने वाली मौतों का प्रतिशत वैश्विक आंकड़े का लगभग 20 प्रतिशत है। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। अभी के लिए बस इतना ही। धन्यवाद।
डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।